नमस्कार, FoodCravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है Bhagar, जो हम व्रत के लिए खा सकते हैं और ऐसे कभी भी बना के खा सकते हैं। तो ये देखो, यहाँ पे मैंने Bhagar बनाने के लिए एक बाउल Bhagar लिया है। एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल लिया है। उस तेल गर्म होने के बाद उसमें हम डालेंगे जीरा। जीरा होने के बाद हम उसमें डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप आपके अकॉर्डिंग ले सकते हो। मैंने यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च यूज़ की है। फिर इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। फिर इसमें डालेंगे आलू। आलू को यहाँ पे मैंने पतला पतला काट लिया है अच्छे से। पतला काटने से आलू जल्दी पक जाते हैं। इसको पकने के लिए तीन से चार मिनट लगते हैं। तीन से चार मिनट के बाद देखना है आलू पका कि नहीं। फिर इसमें डाल लेंगे हम मूंगफली के दाने। यहाँ पे आप मूंगफली की पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं करना है, थोड़ा दरदरा पीसना है, वो अच्छी लगती है। यहाँ पे मैंने मूंगफली के दाने यूज़ किए हैं। फिर हम डालेंगे लाल मिर्च एक चम्मच। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फिर हम इसमें डालेंगे एक बाउल Bhagar. यहाँ पे मैंने Bhagar को अच्छे से धो के ले लिया है। इसको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये मसालों में। यहाँ पे मैंने एक बाउल Bhagar के लिए दो बाउल पानी लिया था, गरम कर लिया था। अब इसमें गरम पानी डालेंगे। गरम पानी से Bhagar जल्दी पक जाती है और खिली खिली हो जाती है अच्छे से। Bhagar को पकने के लिए तीन, तीन से चार मिनट लगते हैं। लास्ट में हम डालेंगे नमक। देखो, तीन से चार मिनट के बाद Bhagar पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लेती है। अगर Bhagar नहीं पकी हो तो आप दो तीन मिनट और उसको पकने दे सकते हैं। ये देखो, हमारे Bhagar एकदम से तैयार है खाने के लिए। खिली खिली लग रही है, एकदम चिपचिपी नहीं है। तो आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। एंड नीचे दिए कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट भी लिख के बता सकते हो कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी।